हरि की सैया शेष पर वाहन है गरुड़। हरि की सैया शेष पर वाहन है गरुड़। अलख निरंजन नाम को नहीं भजे सो मूढ़ रे मानो, नहीं भजे सो मूढ़। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं mamta tiwari और आप सभी का स्वागत करती हूं मेरे चैनल Mamtas way में। कैसे हैं आप सब, तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में श्री हरि विष्णु जरूर लिखिए। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में kamika ekadashi, कामदा एकादशी से जुड़ी बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें जानेंगे और एकादशी व्रत का पारण कब है, पूजा का शुभ मुहूर्त कब है, पारण का भी शुभ मुहूर्त साथ में जानेंगे और क्या नियम विधि हमें उस दिन कौन कौन सी बातों का ध्यान रखनी है, नियम व्रत के जान लीजिए और कौन सी ऐसी कार्य हैं जो हमें नहीं करनी चाहिए। इसी प्रकार के बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें जानेंगे। साथ में आप लोग पूछें दीदी उस दिन सिंदूर लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते, सभी बातों को मैं आपके साथ एकदम क्लियर करूंगी। ध्यान से वीडियो को सुन लीजिएगा। अगर आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप लोगों के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं और सभी महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि सावन माह के कृष्ण पक्ष की ये जो एकादशी है, kamika ekadashi, कामदा एकादशी के भी नाम से हम जानते हैं। ऐसा माना जाता है, स्कंद पुराण में भी बताया गया है कि सावन की एक kamika ekadashi का अगर आप व्रत रखते हैं, आप दान पुण्य करते हैं, स्नान करते हैं, तो आपके जो भी आपके द्वारा पाप हुए हैं वो सभी पाप आपके नष्ट हो जाते हैं। तो इसलिए हमें एकादशी का व्रत रखनी चाहिए। कई ऐसे लोग हैं महीने में केवल शुक्ल पक्ष का ही रखते हैं और कई ऐसे लोग हैं कि दोनों एकादशी का व्रत रखते हैं, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष दोनों एकादशी करते हैं। और एकादशी ही एक ऐसा व्रत है ना जो केवल अपने लिए किया जाता है, अपने अगले जन्म के लिए किया जाता है। तो आप लोग अगर करते हैं तो जरूर कीजिएगा। kamika ekadashi का ये भी माना जाता है, एक नियम है कि अगर आप kamika ekadashi का व्रत रखते हैं तो आपके पितृ भी इससे तृप्त होते हैं, उनकी सात पीढ़ियां तृप्त हो जाती है और उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो ये सावन माह की एकादशी का व्रत रखने से केवल हमारे विष्णु भगवान ही प्रसन्न नहीं होते हैं, साथ में हमारे शिव जी भी बेहद प्रसन्न होते हैं। तो हम सभी को एकादशी का व्रत जरूर रखनी चाहिए। तो चलिए आपको बता देती हूँ कि एकादशी का व्रत इस साल कब रखा जाएगा। तो आपको बता दूं कि एकादशी का व्रत जो है तीन दिवसीय है, ठीक है। दसवीं तिथि से ही शुरू हो जाता है और एकादशी और उसके अगले द्वादशी के भी बहुत सारे नियम विधि है। एकादशी से अधिक महत्वपूर्ण हमारा द्वादशी का पारण रखता है मायने। तो आपको ध्यान क्या रखनी है कि जैसे कामदा एकादशी का व्रत इस साल 2023 में तेरह जुलाई को रखा जाएगा, ठीक है। और ये व्रत गुरुवार को पड़ने की वजह से इसका महत्व जो है बहुत अधिक बढ़ गया है, सभी को मालूम है।
कि विष्णु भगवान की हम उस दिन पूजा पाठ करते हैं। श्री हरि विष्णु का वो दिन भी माना जाता है, गुरुवार का दिन। और बहुत सारी महिलाएं गुरुवार का व्रत रखती हैं, गुरुदेव की पूजा करती हैं गुरु ग्रह को मजबूत करने के लिए। और एकादशी व्रत अपने में सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि एकादशी का व्रत जो है माता तुलसी भी रखती हैं और जो देवी देवता हैं वो भी एकादशी का व्रत रखते हैं। तो आपको व्रत के दिन कौन कौन से कार्य करने हैं वो भी मैं बता दे रही हूँ। तो तेरह जुलाई को ये व्रत रखा जाएगा, दिन है गुरुवार, और बारह जुलाई को ही ये व्रत जो है शुरू हो जा रहा है, मतलब एकादशी तिथि प्रारंभ हो जा रही है। लेकिन नियम है कि द्वादशी युक्त अगर आप एकादशी का व्रत रखते हैं तो वही सबसे उत्तम माना जाता है, जो कि हमें तेरह जुलाई को प्राप्त हो रही है। सूर्योदय से ही आपको मालूम है कि पहला तो उदय तिथि को ध्यान में रखते हुए तेरह को हमें व्रत मिल रही है और द्वादशी तिथि युक्त एकादशी है, तो आप लोग तेरह को व्रत रखिएगा। बारह जुलाई को अच्छे से बुधवार है, स्नान ध्यान कर लीजिएगा और बाल वगैरह धो लीजिएगा और एकादशी के लिए आप लोग तैयार हो सकते हैं। और सावन का महीना चल रहा है तो मुझे नहीं लग रहा है कि कोई लहसुन प्याज खा रहा होगा, तो कोई चिंता की बात ही नहीं है। तो लहसुन प्याज तो खानी ही नहीं है, तामसिक भोजन वगैरह तो करनी ही नहीं है। जो व्रत रखते हैं वो सावन में ऐसे ही नहीं खाते हैं, तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि खाकर व्रत ना रखें। और कई ऐसी मेरी बहनें कहती हैं कि दीदी हम लोग चावल क्या मतलब दसवीं तिथि के दिन ही ना खाएं। तो देखिए बहन, तीन दिन हमें चावल नहीं खानी चाहिए, दसवीं, एकादशी और द्वादशी, तीनों दिन चावल नहीं खाया जाता, वर्जित है। लेकिन मान लीजिए आप नहीं रह पाती हैं तो आप दसवीं तिथि के दिन चावल खा सकती हैं, लेकिन जो बड़े बुजुर्ग रखते हैं वो दसवीं के दिन भी चावल नहीं खाते हैं, चावल का त्याग करते हैं और जो है रोटी खाकर ही व्रत रखते हैं। और आप दसवीं को ही ध्यान रखिएगा, मसूर की दाल वगैरह ना खाएं, बैगन मूली वगैरह ना खाएं, लहसुन प्याज तो बहुत दूर की बात हो गई। मैं तो हमेशा से आपको बताते आ रही हूँ कि सावन के महीने में इन सभी चीज़ों को थोड़ा सा आप लोग ध्यान में रखें और ना खाएं। तो आपको बता दूं कि एकादशी तिथि प्रारंभ कब हो रही है, तो एकादशी तिथि जो है बारह जुलाई को शाम पाँच बजकर उनसठ मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन तेरह जुलाई को छः बजकर चौबीस मिनट पर, शाम को ही छः बजकर चौबीस मिनट पर इसका समापन हो जाएगा, समाप्त हो जाएगी। तो आप लोग तेरह जुलाई को व्रत रखिएगा। क्लियर हो गया। अब चलिए हम विष्णु भगवान के पूजा का शुभ मुहूर्त भी मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले नियम जान लीजिए। तो देखिए, एकादशी के दिन सुबह सवेरे आप उठ जाइए, कोई गंगा घाट सरोवर आपके घर के इर्द गिर्द है तो आप लोग स्नान करके भी आ सकते हैं। अगली चीज़ क्या है कि घर में झाड़ू पोछा वगैरह कर लीजिएगा, काम वाली के लिए इंतजार मत कीजिएगा, जितना आपसे होता है उतना करके ही पूजा पाठ कर लीजिएगा, क्योंकि काम वाले लोग के घर में लेट ही आती हैं, समय से आती नहीं है, तो उनका ये ऐसा नहीं घर ऐसे पड़ा है और हम केवल पूजा करें। नियम झाड़ू का भी कर दीजिएगा और पूजा रूम को अपने पोंछ लीजिएगा, जहाँ पे पूजा का आपका स्थान है, बाहर झाड़ के पोंछ के स्नान ध्यान करके, और उसके बाद से थोड़ा बर्तन वगैरह का भी आप लोग ध्यान रखें, जूठा वगैरह ना रह जाए, और पीला वस्त्र धारण कीजिएगा, क्योंकि गुरुवार का दिन है। और हल्दी का पानी, हल्दी का जल मिलाकर अपने घर में, पूरे घर में पूजा से पहले छिड़काव कर दीजिए और उसके बाद पूजा करने आप बैठिए, पीला वस्त्र पहन लीजिए। इसका महत्व तो आपको मालूम है, गुरुवार के दिन पड़ा है ये एकादशी, kamika ekadashi, जो कि अपने में सर्वश्रेष्ठ है और विष्णु भगवान का दिन ही है, सभी को मालूम है। तो आप क्या कीजिएगा कि पीला फूल, पीले आ, मतलब उनके लिए चंदन और जो ही मिठाई वगैरह आप लोग है लेकर आ, मतलब खरीद कर उनको चढ़ा सकते हैं। लेकिन आप लोग उस दिन खरीदी हुई मिठाई वगैरह ना खाएं, कोशिश करें, क्योंकि उसका शुद्धता का कोई प्रमाण नहीं है। आ, पता नहीं कैसे बनाते हैं, किस प्रकार के बर्तन में, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। घर में मिठाई वगैरह बनाती हैं तो आप लोग खा सकते हैं, लेकिन अनाज का सेवन इसमें नहीं किया जाता है, ध्यान रखिएगा। केवल हम फल खाते हैं, फल खाकर ही kamika ekadashi का व्रत, कामदा एकादशी का व्रत रखा जाता है। और विष्णु भगवान को आप पंचामृत भी भोग में लगा सकते हैं, लचदाना, बतासा, मिश्री, गुड़, ये सभी चीज़ें, पीली चीज़ें उनको भोग में आप लगा सकते हैं। चने की दाल का भोग आप जो है गुरुवार का अगर व्रत करती हैं तो चने के दाल का मतलब आप भोग ना लगाएं, क्योंकि एकादशी का व्रत है तो उस दिन अनाज एकदम वर्जित है। शिव जी की भी पूजा करने जाते हैं तो आप लोग चावल का अक्षत उस दिन स्किप कर दीजिए, मतलब भगवान को मत चढ़ाइए, क्योंकि देवी देवता भी इस एकादशी का व्रत रखते हैं। सावन में एक तो पड़ा भी है, तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। और उस दिन अनाज हम दान भी नहीं करते हैं, तो भगवान को चढ़ानी नहीं है। गुड़ वगैरह आप किशमिश वगैरह चढ़ाकर भोग लगा सकते हैं। भगवान को एक पीला वस्त्र या कलावा वस्त्र के रूप में दे दीजिएगा। माता लक्ष्मी की भी आप पूजा साथ में कर सकते हैं और आरती करके धूप अगरबत्ती दीप जलाकर आप अच्छे से भगवान की आरती कीजिए, पूजा पाठ कीजिए, उनका आशीर्वाद लीजिए। और महिलाएं जो है पूजा करने से पहले अपना श्रृंगार कर सकती हैं। आप लोग पूछे हैं दीदी सिंदूर लगा सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल लगा सकती है। एकादशी व्रत आप रखिए, पैरों में महावर लगा लीजिएगा, सिंदूर लगा लीजिएगा और फिर आप पूजा करने बैठिएगा भगवान का। और विष्णु भगवान का अगर करती हैं तो दोनों पूजा साथ में कर दीजिएगा। प्रसाद आप चाहे तो केवल चने की दाल को आप हटा दीजिएगा, त्याग कीजिएगा। क्लियर हो गया। और इस प्रकार से आप तुलसी माता को दूर से दीपक वगैरह दिखा सकते हैं और रोली सिंदूर आप लगा सकती हैं तुलसी माता को। और एकादशी के दिन तुलसी माता के जड़ में हम जल नहीं चढ़ाते हैं, क्योंकि माता भी जो है विष्णु भगवान के लिए व्रत रखती हैं, तो अक्षत जल वगैरह ना चढ़ाएं, ध्यान रखिएगा। एकादशी के दिन तुलसी जी को ना तोड़ें। पहली गलती हमारी क्या हो गई कि तुलसी पत्ता को हमें उस दिन तोड़नी नहीं है, लेकिन भोग में आप जरूर तुलसी पत्र इस्तेमाल कीजिएगा, मतलब भोग में अर्पित कीजिएगा भगवान को, क्योंकि बिना तुलसी पत्र का भगवान विष्णु का जो ही प्रसाद है वो अधूरा माना जाता है। तो जरूर आप पहले से ही तोड़कर, आज ही तोड़ के याद करके आप रख लीजिएगा, क्योंकि मान लीजिए आप कुछ दिन अगर नींद भी आती है तो तुलसी पत्र रहेगा तो आप अपने वस्त्र में रखकर और आप सो सकते हैं, तो आपके ऊपर दोष नहीं लगेगा और आपका व्रत जो है खंडित नहीं माना जाएगा। नहीं तो व्रत का लाभ आपको नहीं मिलता है अगर एकादशी के दिन आप सो जाते हैं तो। और द्वादशी के दिन भी हमें नहीं सोनी चाहिए, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। बड़ा ही त्याग वाले ये सब व्रत हैं।
तो ये हो गया। अगली चीज़ क्या है कि आपको जो नहीं करनी है, बाल नहीं धोएंगी महिलाएं जो हैं उस दिन आप लोग बाल नहीं धोइएगा और बाकी श्रृंगार आप लोग कर सकते हैं। लेकिन कितना भी, एक तो गुरुवार के दिन ऐसे ही हम घर में कपड़ा भी मैं नहीं धो, मैं भी नहीं धो धुलती हूँ, आपको कैसे बताऊँ, गुरुवार के दिन मैं कपड़ा नहीं धोती हूँ और जो बहुत ज़रूरत पड़ जाता है उसको केवल पानी में खंगाल के डाल देती हूँ, सर्फ साबुन का इस्तेमाल नहीं करते हैं। और बाल वगैरह आप लोग ना धोएं, पीरियड का भी है तो थोड़ा सा उस दिन स्किप कर दीजिए। एक तो एकादशी है, दूसरे में गुरुवार है, तो ये हो गया। अब चलिए आगे जान लेते हैं, पूजा विधि भी बता दी और क्या कार्य नहीं करना है वो भी बता दी। और उस दिन जो है आप भजन कीर्तन भगवान का कर सकते हैं, जो ही मतलब धार्मिक किताबें हैं उस दिन आप लोग पढ़िए, किसी का चुगली अपमान मत कीजिएगा। व्रत के दौरान इन सभी बातों का ध्यान रखिए कि दृढ़ संकल्प लीजिए कि हम आज कोई भी गलत कार्य नहीं करेंगे। तो ये हो गया। अब चलिए एक आज पूजा मुहूर्त जान लेते हैं, व्रत के दिन हमें पूजा कब करनी है। तो विष्णु भगवान की पूजा का समय है सुबह पाँच बजकर बत्तीस मिनट से लेके सात बज के सोलह मिनट तक। जो सुबह में पूजा करते हैं, जो मेरी बहनें कहती हैं कि दीदी हम तीन बजे भोर में उठ जाते हैं, तो उनके लिए ये समय है। और अगला मुहूर्त क्या है जो थोड़ा देर से है, सुबह दस बज के तिरालीस मिनट से लेके बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक भी आप लोग पूजा पाठ कर सकते हैं। तो मुहूर्त भी बता दी। अब चलिए पारण के नियम विधि जल्दी से जान लेते हैं, वीडियो क्योंकि बड़ा हो जाएगा। तो देखिए, द्वादशी के दिन सुबह सवेरे हमें उठकर अच्छे से तैयार होके और भगवान की पूजा करके ही, और ब्रश का और दातुन का आप लोग ध्यान रखिएगा। ब्रश एक नया हमेशा व्रत के लिए आप लोग निकाल कर रख लीजिए। कॉलगेट आप लोग कहते हैं दीदी इस्तेमाल करें कि ना करें, तो देखिए करना पड़ेगा क्योंकि इतने सारे व्रत हैं तो फिर हम कहाँ से कैसे करेंगे। सूखा ब्रश से भी तो केवल नहीं कर सकते। तो आप पारण के दिन भी जूठा वाला ब्रश मुख में मत डालिएगा और एकादशी के दिन भी दातुन मिलता है तो दातुन से ही कीजिए, नहीं तो आप नया ब्रश रखिएगा, नहीं तो कैसे करेंगे बताइए। शहर में जो रहते हैं उनके लिए तो दिक्कत हो जाएगा। तो एकादशी के दिन उठकर आप नया ब्रश से ब्रश कर लीजिए, दातुन से करके, और नया मतलब साफ सुथरा वस्त्र पहनकर अगर समय से भोजन बन जाता है तो कर लीजिए, अगर नहीं बनता है तो आप क्या कीजिएगा, सुबह तुलसी पत्र और गंगा जल मुख में सबसे सुबह ही आप लोग डाल लीजिएगा, और क्योंकि आपका पारण का वो नियम हो जाएगा। उसके बाद आप लेट भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, पारण शुभ मुहूर्त में ही द्वादशी का करनी चाहिए। तो इसलिए आप लोग तुलसी पत्र पहले मुंह में डाल लीजिएगा। उसके बाद से उसमें दाल रोटी और घी में बनी हुई सब्जी चोखा वगैरह खाते हैं, जो कि मैं कई बार बता चुकी हूँ, आप लोग को याद हो गया होगा। और इस चावल का सेवन नहीं करनी चाहिए। और आप जो है चावल व्रत के दिन भी दान वगैरह मत कीजिएगा, चावल का सेवन तो करनी ही नहीं है। जो व्रत नहीं रखते हैं वो भी कोशिश करें कि एकादशी के दिन चावल का त्याग करें, आप लोग ना खाएं।
और भोजन करने से पहले आपको कुछ दान करनी चाहिए, ये बात समझ लीजिए। भोजन अगर आपका बन गया तो भगवान को भोग लगा सकती हैं, अगर शुद्धता से बनाई है तो। और भोग लगाकर फिर आप भोजन करने जब बैठिए तो कुछ दान की चीज़ें पहले ही निकाल कर रख लीजिए, या घर में कोई है तो उनसे निकलवा लीजिए, क्योंकि आप जो स्नान ध्यान करके अगर दान की चीज़ें छुएंगे तो वो सभी चीज़ें जो है दान मानी जाती है। तो पहले नहाने से पहले निकाल कर रख लीजिए या किसी से कहकर निकलवा लीजिए। तो आप उसमें जो है आटा ले सकते हैं, आलू ले सकते हैं, हल्दी ले सकते हैं और दक्षिणा ले सकते हैं, क्योंकि जो चीज़ें हम दान नहीं करते हैं उसके लिए बदले में हम जो है दक्षिणा देते हैं। तो आप ये सभी चीज़ें ले सकते हैं और लेकर आप एक ब्राह्मण के मतलब भोजन के बराबर आपको सीधा दान करनी है, सीधा दान कर दीजिए। और करने के बाद जो है उसके बाद आप भोजन करने जब बैठिएगा तो भोजन में से थोड़ा सा भोजन आप जो है कुछ निकाल कर हिस्सा आप गौ माता के लिए अगर आपके पास है तो निकाल कर रख दीजिए, अगर नहीं है तो आप चिड़ियों को भी दे सकते हैं, अगर वो भी नहीं है तो छोटे बच्चों को भी या अपने घर के बहू बेटी को भी आप लोग पहला निवाला दिया जाता है, तब वो, वो जो है व्रती है वो भोजन करते हैं, पारण करते हैं। तो आप पारण कर लिए और केवल एक बार ही भोजन किया जाता है, इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। दिन भर नहीं खाते हैं, जब प्यास लगती है, भूख लगती है तो बीच में फलाहार कर सकते हैं, लेकिन आप पूरे दिन आपको फिर से भोजन नहीं करनी और सोनी भी नहीं है। सोते हैं तो तुलसी पत्र लेकर सोइएगा। और अगला क्या है कि शाम को आप कुछ भी खा सकते हैं। आप लोग पूछे दीदी शाम को क्या हम लोग भोजन कर सकते हैं, तो जी शाम को आपको जो मर्जी है आप लोग खा सकते हैं। तो सारी बातें समझ में आ गई। अब चलिए पारण का शुभ मुहूर्त जान लेते हैं। तो देखिए एकादशी व्रत पारण का शुभ मुहूर्त 14 जुलाई सुबह पाँच बजकर उनसठ मिनट से लेकर आठ बजकर अट्ठाईस मिनट तक है। इसी दौरान आप लोग पारण कर लीजिएगा, इससे लेट मत कीजिएगा। इसके बीच में अगर भोजन नहीं तैयार होता है तो तुलसी पत्र और गंगा जल मुख में डाल लीजिएगा। देखिए मैं कई बार आप लोग को समझाती हूँ कि आपकी समझ में आ जाएगा। तो ये वीडियो मेरा यहीं तक का था। आशा करती हूँ, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आप लोगों को बहुत अधिक लाभ मिलेगा। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहाँ कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए। वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद।